सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक नया जियो फ़ोन जो लॉन्च हो गया और इसकी कीमत है दोस्तों 800 से हज़ार रुपये के आसपास। तो इस वीडियो में मैं इस मोबाइल की Unboxing करके आपको बताऊंगा इस मोबाइल में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इस मोबाइल के साथ क्या-क्या मिलता है, आपको ये लेना चाहिए या फिर नहीं। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। बॉक्स आपको इसका कुछ इस तरीके से दिया गया है, पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं, आप पढ़ सकते हैं। तो स्पेसिफिकेशंस तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई हैं। बाकी चलिए कर लेते हैं इसके बॉक्स को अनबॉक्स और देखते हैं इसके बॉक्स के अंदर आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक मिल जाती है बैटरी जिसको आप निकाल सकते हैं। तो नॉर्मली जैसा कीपैड मोबाइल में होता है बैटरी इसकी फिक्स्ड नहीं है, आप निकाल सकते हैं। सिम भी इसमें अंदर की तरफ ही लगता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको नॉर्मल दी गई है इस मोबाइल की कीमत के हिसाब से। केबल भी आपको नॉर्मल मिल जाती है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है इसके अंदर। तो ये सारा सामान आपको मिलता है जियो फ़ोन के साथ, इस मोबाइल के साथ 800 से 1000 में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स ठीक दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इस मोबाइल के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है प्लास्टिक के टाइप का। लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पैनल पे काफ़ी अच्छी लग रही है। ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है लेफ्ट साइड पर कैमरा, उसके बराबर में स्पीकर, बीच में मिल जाती है लाइफ की ब्रांडिंग। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोस्तों इसका डिज़ाइन नीचे की तरफ से कर्व्ड है, जो काफ़ी बढ़िया लगता है। इसके अलावा दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको पीछे की तरफ एक कैमरा दिया गया है जो कि एक वीजीए कैमरा है। तो रेट इसका कम है तो कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इस हिसाब से नॉर्मल ही दी गई है। कैमरा तो इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलता है। बाकी मुझे छोटी सी कमी ये लगी इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा नहीं दिया गया। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे इसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि नीचे से कर्व्ड है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं इसके कीपैड्स आपको कैसे दिए गए हैं, बाहर की तरफ निकले हुए हैं, लेकिन प्रेस करने में कैसे हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले चलिए कर लेते हैं मोबाइल को स्टार्ट और बात करें दोस्तों इसकी बैटरी के बारे में। तो बैटरी इसके अंदर आपको दी गई है दो हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी इसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है और 800 से हज़ार रुपये में इसके अंदर आपको मिलती है पाँच सौ बारह एम बी की रैम और चार जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो इतनी रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको दी गई है। डिस्प्ले साइज़ मिल जाता है 2.4 इंचज़ का, तकरीबन ढाई इंच की इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिल जाती है। अब डिस्प्ले की ब्राइटनेस जो है दोस्तों इसके अंदर आपको कैसी दी गई है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है। काफ़ी अच्छी एप्लीकेशंस भी आपको प्री इंस्टॉल मिल जाती है इसके अंदर, जैसे व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह आपको पहले से ही इंस्टॉल मिल जाता है इसके अंदर और काफ़ी Features भी दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। अब इस मोबाइल के डिस्प्ले में आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो दोस्तों इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा तो नहीं दिया गया और डिस्प्ले की अगर आप ब्राइटनेस देखेंगे तो इसके अंदर आपको नॉर्मल ही दी गई है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस मुझे इसकी वजह से थोड़ी सी डाउन लगी, अगर और ज़्यादा बेटर होती तो काफ़ी अच्छा रहता। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर मुझे नॉर्मल ही लगी और डिस्प्ले के ठीक नीचे आपको मिल जाती है लाइफ की ब्रांडिंग। इसके अलावा दोस्तों ऊपर की तरफ आपको दिया गया है कॉलिंग स्पीकर, लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो आपको इस तरफ प्लेन डिज़ाइन मिल जाता है कुछ इस तरीके से पैटर्न में। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो हेडफोन जैक भी दिया गया है इसके अंदर और चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है नीचे की तरफ और कुछ इस तरीके से डिज़ाइन है। राइट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ से प्लेन डिज़ाइन, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड पर आपको मिल जाती है टॉर्च, तो ये चीज़ इसमें काफ़ी अच्छी दी गई है। इसी के साथ इसके अंदर आपको एच डी कॉलिंग और वाईफाई भी दिया गया है। तो दोस्तों ये सारे Features मिल जाते हैं आपको इस मोबाइल में 800 से 1000 के आसपास। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। अब दोस्तों इसकी कीमत तो काफ़ी ज़्यादा कम है, तो इसके अंदर आपको खूबियाँ तो काफ़ी ज़्यादा ही दी गई हैं इसके रेट के हिसाब से। बाकी कुछ चीज़ों में मुझे ये मोबाइल थोड़ा सा डाउन लगा। एक तो इसके जो कीपैड्स हैं, जैसे हम प्रेस करते हैं तो इंस्टेंट रिस्पॉन्स मुझे देखने को नहीं मिला। कई बार ये डबल प्रेस करने पर वर्क कर रहे हैं नीचे के कीपैड्स। इसके अलावा दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस मिलती है वो मुझे इस मोबाइल के अंदर नॉर्मल लगी। ये दो चीज़ों में मुझे ये मोबाइल एवरेज लगा। बाकी दोस्तों डिज़ाइन, बैटरी, इसी के साथ रैम और स्टोरेज, इसी के साथ इसके अंदर आपको एच डी कॉलिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है, वाईफाई भी दिया गया है, तो बाकी Features तो इसके अंदर आपको बहुत अच्छे मिल जाते हैं। अब दोस्तों आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये मोबाइल इसकी कीमत के हिसाब से कैसा लगा। मुझे ये मोबाइल फिर भी ठीक लगा, बस अगर ब्राइटनेस थोड़ी सी और बेटर होती डिस्प्ले की तो काफ़ी अच्छा रहता, क्योंकि इन कीपैड मोबाइल्स के अंदर जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो डिस्प्ले का और इसी के साथ कीपैड्स का ही होता है। कॉलिंग वगैरह के लिए ही आप ये लेना पसंद करते हैं। बाकी दूसरे Features तो इसकी कीमत को देखते हुए काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। मुझे दोस्तों ये मोबाइल नॉर्मल लगा, आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।